मुंबई में एक फैशन शो के दौरान दिखाई दी अभिनेतरी यामी गौतम वेडिंग शो के अंतरगत इस कारेकरम को आयवजित किया गया था और यामी गौतम बे इंतेहां खुबसूरत नज़र आ रही थी यामी ने रैंप वाग भी किया और अपनी अदाओं के जलवे कुछ इस अंदाज में भिखे दे यामी ने सवाल जवाब के दौरान इस शो के साथ अपने असोसियेशन के बारे में हमें बताया I'm not just seen it, I'm wearing also one of them and I've always been a huge fan of her design I think so many of us, you know, we've been and it's so stunning, it's beautiful, I love the gota work, I love the silk, I love the colour and the fact that it's so light and I think the concept is the gypsy bride, right? So if you're a gypsy bride, you're a little boho, you'll dance, you'll, you should just feel, you know, free spirited and that's only possible if you're comfortable in what you're wearing and of course look stunning, so thank you so much, Rohit Yami ने लगे हाथ अपनी आने वाले फिल्मों का जिक्र भी किया और जब पुल के सम्राड से जुड़े सवाल के बारे में पूछा गया तो सुनिये क्या कहना था Yami का Well Yami Gautam की पिछली फिल्मों का कलेक्शन तो बॉक्स ओफिस पर बहुत ही खराब रहा है देखना ये खास होगा कि रितिक रोशन के साथ उनकी आने वाले फिल्म काबिल बॉक्स ओफिस पर कितना गुल खिला बाती है